हाई अब्रीवान वाई नीम इस प्रियान वेलकूम बैक तो मैं चैनल सबसे पहले अगरा मैं चैनल पर नहीं है और आपके मेरे वीडियो मेरे कॉंटेंट पसंद आते हैं अगर आप स्चिश करके कुछ बनाना चाहते हैं और चाहते हैं कि कुछ रियूज करते वे आप बनाएं तो दो फइब्रीक्स ऐसे हैं जिसमें आपको काफी ज्यादा फइब्रिक मिलता है एक तो curtain का reuse करते हुए दूसरा bad shade तो उसी मेंसे मैं आज आपके साथ curtain का reuse share करने वाली हूँ यह मेरा curtain cotton का है और काफी heavy इसका fabric है तो चलिए start करते हैं सबसे पहले हम बनाएंगे apron जिसके लिए मैंने दो papers के cutting लिए है measurements में screen पे mention कर दूँगी पेपर के cutting आपको बहुत help करता है एक तो यह कि आप इसको आगे के लिए रख सकते हैं दुबारे से सेम साइज के लिए second के जब cutting करते हैं तो काफी help होती है तो अभी सबसे पहले मैं इन साइज के fabric कट करके रड़े कर लूँगे next में ने यहाँ पे ब्रॉड वाला फैबरिक लिया है तो अभी इसको इस तरीके से फोल करके बॉटम के दो कॉर्नर्स पर में वहलका सा कर्व कर्ट करना है तो यहाँ पे मैं मांक करके इसको कट करके रेडी कर लूँगी अब ही सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं यूज करने वाली हो अगर आप आपिन में परफेक्ट नहीं है और फ्रिल्स लगा रहे हैं तो मैंने इस तरीके से इसको चारो तरफ से फोल कर दिया है और यह है फ्रंट साइड मतलब यह सीधा साइड है तो सीधे महीं मैं अंदर के तरफ सीधी साइड से कर रही हो सो अभी यह वाला में बाद नहीं बताऊंगी कि इसका क्या फाइदा है साभी सेंटर पॉइंट के लिए मैंने हाप इस तरीके से इसको फोल्ड कर लिया है और यहां पर हमें सेंटर पॉइंट मिल जाएगा अब दोनो जो पोशन है उसको इस तरीके सा अटाच कर लोंगी तो मैंने हाप पे पिन लगा लिया है है और मैं यहांसे इसको स्टेच कर लोंगी नेक्स्ट मैंने ये फैब्रिक लिया है पाइपिंस के लिए कॉर्टन का फैब्रिक है कलर कॉम्बो के अकॉर्डिक मैंने चूस किया है अब यहां पर मैं पतली-पती स्ट्रिप्स कट कर लूँगी तो जब भी आप दो स्ट्रिप्स को टैच करें तो यह method काफी आपको help इस से तो जब कव आते हैं या फिर कुछ इस तरीकी का होता है तो लाइनिंग नहीं आती है और जहां पर जोइने सागा मोटा नहीं आता है इस तरीक से अगर आप इनको अटाइच करते हैं तो अभी जब यह दोन अटाइच हो जाएंगे तो इसके दो एंड्स हैं आप देख रहे हैं तो सिर्फ एक साइड में इस तरीक से फोल कर रही हूं और अब यह जो बॉटम वाला पोर्शन है उसमें में फ्रिल् कर दोंगे तीनों तरफ से और फिर हमारी स्टिचिंग है वह जो स्टिचिंग आती है वह छुप जाएगी और इससे बहुत अच्छे डिटेलिंग आएगी जो उपर वाला पोर्शन है उसमें इस तरीके से में फ्रिल्स लगाने वाली हूं बट जो मेजर्मेंट है इस पार ने थोड़ा सा कम लिया है जो नीचे पुर्शन तो उसमें चौड़ा था इसमें चौड़ा थोड़ी कम है इस में भी सेम में इस तरीके से फ्रिल और लेज्ड लगा कर लोगे कि नेक्स्ट मैंने हैं पर इस तरीके से फोल करते हुए एक स्ट्रिप रेडी कर रही हूं चुर्कि नेक पॉश्टिन में जाएगा सो लैन्थ आप अपने अपरें आपने साइस के अपरिंग कर सकते हैं यहां पर मैंने इसको आइरन करके रेडी कर लिया आइरन करके सी तरीकी साब रेडी कर लेते हैं तो आपकी finishing अच्छी आते हैं आपके stitching में अभी problem नहीं होती है यहां पर simply मैं इसके दोनों ends को इस तरीकी से finishing देते हैं रेडी कर लोगी यह वाला step आप फ्रिल लगाने से पहले भी कर सकते हैं उससे है कि जो strip की stitching होगी वो छुप जाएगी पर यहां पर मैं लेस से उसकी stitching चुपा रही हूं और यह हमारा रेडी हो चुका है नेक्स मैंने यहां पर लिया है एक और स्ट्रिप जो के काफी बड़ी साइज में इससे हमें बेल्ट बनाना है तो इसके दोनों ends में इस तरीकी से फोल्ड करते हुए इसको मैं यह से लॉक कर दूंगे ताकि थ्रेट ना निकले और फिनिशिंग अच्छी आए तो यह हो ज यहां पर मैंने बिल्कुल सेंटर दोनों एकुल साइड लेंज लेओ मैंने इसको अठकिया है तो इहां पर सिंपल फैब्रिक में है स्टिचिंग नहीं जाए की मैं पूरी बेल्ट मैं सको चारो तफ से घुमाने की आए वाली हो ताकि रीदे अच्छी है वहां है उंमारा तीनों साइट से यहाँ पर में डारेक्ट ली स्टिचिंग करके रेडि कर दूंगी. नेक्स्ट पर बनाएंगे मिटन कवर्स और मेजर्मेंट के लिए अल्लेडी में पास अपना एक पुराना डियाईवाई का मिटन कवर्स है तो मैसी को यूज करने वाली हूँ सेम अब इस तरीके से रखते हुए मैं इसके साइजेस कर लूंगी क्योंकि दो मिटन कवर्स बना यह कौन भाएंगे आम बाइपन और यह था एज अबर में रूट भाण अब न के बाद अब इसको अन्यास को जो और तरफ बाहर के तरफ इसको प्रके इसे रखे से रखेंगे और सैंसे को फिर हम पूरी बॉरेंड्री में प्रम चिंग रिडी कर लेंगे नेक्स्ट आम बनाएंगे पॉर्ट होल्डर तो साइज आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं बट मैंने जो साइज लिये मेजर में आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा अब यहाँ पे मैं बनाने वाली दो पीस तो फोर कटिंग में कट कर लूँगी और अब कटिंग के बाद इसमें मैं लाइनिंग लगाने वाली हों फॉर्म शीट का सो यह फॉर्म शीट आपको चाहिए त्रेट्स और बागी चीज़े मिल जाएगी मार्केट पे यह मुझे थर्टी रूपीस पर मीटर के अकॉर्डिंग परना यह वाटर प्रूफ होता है बहुत टाइम तक चलता है लाइट वीट भी होता है आप चाहें तो डबल लाइनिंग भी दे सकते हैं इसकी और लाइनिंग में आप चाहें तो टावल का यूज़ भी कर सकते हैं या फाब्रिक्स की लेयर्स भी यूज़ कर सकते हैं तो बस इस तरीके से मैं सेंटर में रखके अब इसमें सा से जाले उपर वाले पोर्शन में एक साइड से इसको बिल्कुल चारों तरफ से हम अटाइच करके स्ट्विचिंग करके इसको रैडी कर देंगे फिर इसको हम करेंगे टर्न इस तरह के से और फिर बस यहां पे इसके एंड में लॉक कर देंगे ताके थ्रेड ना निकले और इस तरीकी से fold करते हुए इसको फिर चारो तरफ से stitching करके ready कर लेंगे piping के बाद अब इस portion को हम use करेंगे hang करने के लिए तो simplest तरीकी से fold करते हुए मैं यहाँ पे इसको stitching करके attach कर दूँगे आप चाहें तो इसकी length और जादा रख सकते हैं अपने comfortable के according अब ही हमारा जो pot holder है वो ready हो चुका है आप चाहें तो दो-तीन लेयर्स और फॉर्म की लगा के इसको अच्छा से बना सकते हैं नेक्स्ट आप हम बनाएंगे oven made glove और इसको बनाने के लिए मैंने newspaper के cutting कर लिए fabric भी मैंने cut कर लिया measurement आपको screen पे मिल जाएगा सो यहां पर मैं आगे का जो भी stitching है वो pictures के साथ share करने वाली हूँ सो यहां पर मैंने दो form इस पार use की हैं ताकि थोड़ा और heavy हो जाए सो इस तरीके से मैंने इसको cut कर लिया है अब मैंने यहां पर दोनों form layers को इस fabric के अंदर इस तरीके से रग दिया है अब हम इसमें करेंगे stretching इन चारो layers को attach करने के लिए सो यहां पर आप चाहें तो कोई भी कुल्टिंग कोई भी method कर सकते हैं क्योंकि मेरा fabric already printed है तो मैं simples में lines करने वारी हूँ इस तरीके से slanting lines और यह जो fabric है base हमारा बिल्कुल ready हो चुका है next मैंने यहां पर दो fabrics इस तरीके से pieces ली हैं इसके आपको measurements बाद में पता चल जाएगा अपने आपी और इसमें हम करेंगे पहले piping तो एक साइट से आपको पहले इस तरीके से सिल लेना है और इसको turn करके इस तरीके से कर लेना है अब आपके stitching अगर देख रही है तो आप चाहें तो इसमें लेसिस लगा सकते हैं तो यहां पर मैंने इस तरीके से लेसिस लगा रही हूं ताकि complete set लगे और लेस लगा कि इसको मैं ready कर लूँगी तो यह जो दो fabrics हैं इनको हम इस बेज के दोनों ends में लगाएंगे कुछ इस तरीके से और इसको फिर हम पूरी boundary में stitching करके सबको attach कर लेंगे आपस में अब इस तरीके से attach हो जाएगा और बिलकुल पास में नहीं करना वना जो आप हाथ रखेंगे तो वह आप हो सकता है बहुत चोटा हो जाए तो उसका ध्यान देना थोड़ा सा अब मैं यह पर पाइपिन लगा कि इसको चारो तरफ से पाइपिन की detailing देके इसको रैडी कर लूँगी तो यह थे आज के बहुत easy DIY जो कि आप curtain से कर सकते हैं बहुत easy है इसके साथ बहुत सारी चीज़े भी add कर सकते हैं detailing बहुत कुछ दी जा सकते हैं so I hope आपको पसंद आया होगा so सबसे अच्छा क्या लगा मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छे लगते तो like कर दीजेगा so मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care और अपना ख्याल रखेए